असलाम अलेकुम नाजरीन वेलकम बैक टो इन्फोवर्ड चैनल आज हम जो चीज डिसकस करना जा रहे हैं वो है एक्सल से डिलिटे कि मैं काम करुए था एक्सल में और मुझे खुछ कुछ मिस्ट्रेक हुई मैंने सारे लेटर्स जो थे متलब एक फॉर्म फिल करना था और उसको मैं कपिटल लेटर्स में लिखना था हैरे स clairement लेटर्स में लिखते यह सारा समॉल लेटर में लिखता लगया अब मैं काफी इस पारे में रिष्ट था कि अब मैं अगर दोबारा ही सारा डेटा फॉर्म फिल करना है तो मैं कैसे इसको दोबारा capital letter में करूँ उसके तो बहुत टाइम लगेगा तो एकसल में एक फॉर्मूला है उसको आप नोट कर लें इक्वल टू यू डबल पी ई आर अपर ब्रैकेट उसके बाद आप रो और कॉलम और रो नमबर लिखें डी सिक्स और ब्रैकेट बंद करें और एंटर कर दें यह दिखें जो कुछ स्मॉल लेटर में था वो सारा कैपिटल लेटर में आप यहां से इसको कॉपी करें कॉपी करने के बाद एसे नीचे सेलेक्ट करके एंटर करें वो सारा फार्मला आगे भी कॉपी हो जाएगा इसी तरह अगर आप इसको लोर केस में करना चाहें तो इक्वन टू लोर लिखें और अब चुँके ई सिक्स वारा जवा वो कैपिटल में है तो हम एसी करते हैं ताके वो उसको तुबारा लोर केस में करते हैं तो यह देखें नाथरीन यह सारे लोर केसिज में झावे हैं तो इस तरह हम जो है वो अपने एक्सल में कोई भी हम डेटा इंटर का रहे हैं और हमसे याद आए कि नहीं यह तो सारे कैपिटल में आने थे तो हम पिर इस तरह कर सकते हैं अब अगर हम इसको यहां से कॉपी करके तो कहीं और लेके जाके पेस्ट करेंगे तो यह बेसिकली चुकर फार्मॉला है तो वो फार्मॉला जो है वो वहाँ पेस्ट करेगा ठीक है तो हमने ऐसे नहीं करना हमने इसको करना है यह ratio वान में हम वापिस आते हैं इसको कॉपी करते है ठीक है और फर्द करें यह चीज जो लिखी हुई है इसको हमYe2मे लेकर जाना जाती है तो यहां पर हम करेंगे right click right click कर के paste special करेंगे और यहां से values को ok कर के paste करेंगे यह सारी values दाएगे नहीए टीक है तो इस तरह हम transformations कर सकते हैं इन्शाला नेक्स वीडियो के साथ बहुत जल्द दोबारा आपके इत्मत में हाजिरों के चैनल को लाइक कीजिएगा वीडियो को लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा टेक केर अलाहाफेस